नमस्कार, मल्टी रोज लाइफ चैनल में मैं रचना मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पिम्पल्स की प्रॉब्लम यानि मुहासो की समस्याओं का सरल उपाई दोस्तो देखा जाता है कि पिम्पल्स की प्रॉब्लम यानि मुहासो की समस्या यंग एज के शुरू होने के दौरान ही देखने को मिलती है अगर इस दौरान हम थोड़ी सी केर कर लेते हैं तो आपकी ये समस्या हो जाती है चूँ मनता है तो चलिए आपको बताते हैं कुछ सरल उपाई उपाई नमबर एक की बात कर लेते हैं जिसके लिए हमें सामगरी चाहिए सी सॉल्ट और जैटून का तेल जिसे हम ओलिब ओयल कहते हैं और चलिए अब तयार करते हैं एक पेस्ट पेस्ट तयार करने के लिए सबसे पहले एक खाली बॉल फिर उसमें हम समूद्री नमक यानि सी सॉल्ट सी सॉल्ट को हम बिल्कुल पाउडर जैसा बनाने के लिए पहले उसे कूट लेंगे ताकि वो पाउडर बन जाए इस तरह से और इस तरह से हमको इसका बिल्कुल जो पाउडर है वो बना लेना है पिर हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे और फिर इसमें हम मिलाएंगे जैतुन का तेल तू टी स्पून इसमें हम जैतुन का तेल मिलाएंगे इस तरह से और फिर अच्छे से इसको हम पेस्ट बना लेंगे अब यह देखें पेस्ट तयार हो चुका है लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जब भी आप इस मिक्षर को अपने फेस पर यानि पिंपल्स पर एपलाई करें उससे पहले चेहरे को साफ पानी से धोलें और उसके बाद इस पेस्ट को जहाँ जहाँ फेस पर पिंपल्स हैं उस पर एपलाई करें और फिर उसे रात भर यूही लगा रहने दें सुबा उठकर साफ तॉल ये से अपने फेस को प्लीन कर लें इसके रोजाना इस्तमाल से आप देखेंगे कि आपकी पिंपल्स की प्रॉब्लम कैसे चुमंतर हो जाती है और चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं उपाई नमबर दो की जिसके लिए हम इसामागरी चाहिए गुलाब जल लेमन जूस यानी निम्बू का रहस तो चलिए अब हम उपाई नमबर दो की जो रेसिपी है वो तयार करते हैं इसके लिए हम एक छोटी कटोरी में थोड़ा सा गुलाब जल लेंगे एक चम्मच अगर गुलाब जल आप ले रहे हैं तो याद रखे कि उतना ही आपको निम्बू का रजबी लेना है यहाँ पर इस तरह से हम इसे मिक्स करड़ेंगे अब इस मिक्शर को जो हमने तयार किया है उसे अपने पिंपल्स पर अपलाई करें और देखिए कि कैसे रोजाना इस्तमाल से आपके पिंपल्स गायब हो जाते हैं दोस्तों इसके अलावा आपको खाने में सेब, संत्रा, निम्बू और गाजर का सेवन नियमे तोर पर करना है या फिर इनका एक गलास जूस भी आप पी सकते हैं और इस बात का ध्यान रखें कि अपने पिंपल्स से छेर चार बिल्कुल ना करें ऐसा करने से आपके चेहरे पर दाग हो सकते हैं तो दोस्तों उमीद करते हैं जो जानकारी हम आपको दे रहे हैं वो आपके लिए काफी लाबकारी साबित हो रही हैं और इस तरह की हम ये तमाम जानकारियां आगे भी आपको देते रहेंगे प्लीज आप हमारे चानल मल्टी रोज लाइफ चानल को जरूर सब्सक्राइब करें और प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें धन्यवाद